हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? एक बार पुनः आप सभी का आपके अपने चैनल Shiv Coaching Classes पर स्वागत है। दोस्तों आज का छोटा सा टॉपिक है यार, श्यान बल और घर्षण बल में समानता और डिफरेंस। ठीक है, दो दो नंबर में क्वेश्चन पूछे जाते हैं, इसलिए मैंने सोचा कवर करा देता हूं। तो दोस्तों पहले श्यान बल आप लिख लें और एक साइड घर्षण बल, ये घर्षण बल दोस्तों। ठीक है, तो दोस्तों जो श्यान बल होता है द्रवों के बीच होता है, और ये मतलब ये दो परतों के बीच भी श्यान बल कार्य करता है और दोस्तों दो परतों के बीच भी घर्षण बल कार्य करता है। बस डिफरेंस इतना रहता है कि श्यान बल दोस्तों तरल में काम करता है और घर्षण बल ठोस में काम करता है। कहने का मतलब अभी यहां समानता क्या है, चीजें समझना है ना, नहीं कहा तो सर तो डिफरेंस है। देखिए यह तरल के दो परतों के बीच अपेक्षित गति का विरोध करता है, यह ठोस वस्तुओं के मध्य अपेक्षित गति का विरोध करता है। मतलब दोस्तों इसमें भी दो माध्यम की जरूरत पड़ती है और इसमें भी दो माध्यम की जरूरत पड़ती है, यानी दो माध्यम, दो परत या दो ठोस, दो, अर्थात इनमें दो में, दोनों में दो दो चीजों की आवश्यकता होती है, तभी श्यान बल भी कार्य करता है और घर्षण बल कार्य करता है। यहां पर ये समानता हो गई, लेकिन ये डिफरेंस है कि ये तरल के मध्य और ये ठोस के मध्य कार्य करता है, ये तो डिफरेंस है। लेकिन दोस्तों श्यान बल में भी दो परत होना चाहिए और घर्षण बल भी दो आपेक्षिक ठोस हो या कोई दो पदार्थ हो तो उसमें भी दो माध्यम होना चाहिए। कुल मिलाकर दोनों में दो दो माध्यम हो तो ये आपकी समानता हो गई। ठीक है, दूसरा समानता दोस्तों, यह आणविक आकर्षण के कारण उत्पन्न होता है और यह भी आणविक आकर्षण के कारण उत्पन्न होता है, मतलब इनके अणुओं के बीच आणविक आकर्षण बल कार्य करता है। ठीक है, तो ये दो समानता हो गई। अब अपन को देखना दोस्तों अंतर। ठीक है, तो बहुत आसान है यार। पहला अंतर तो मैंने पहले ही बता दिया कि जो श्यान बल होता है मेरे भाई वो किसके बीच कार्य करता है, द्रव के परतों के बीच, और घर्षण बल, घर्षण बल तो ठोस के बीच कार्य करता है, मुख्य रूप से ठोस होता है दोस्तों। ठीक है, तो पहला अंतर आपको पढ़ना है, श्यान बल परतों के क्षेत्रफल के अनुक्रमानुपाती होती है, जितना क्षेत्रफल होता है उसके बीच उतना ही श्यान बल कार्य करता है। मैंने एक श्यानता गुणांक का व्यंजक पढ़ाया है, आप लोग देखे होंगे तो उसमें समझे होंगे कि किस प्रकार से श्यान बल कार्य करता है। ठीक है, घर्षण बल में दोस्तों घर्षण बल संपर्क तलों के क्षेत्रफल पर निर्भर नहीं करता। क्लियर दोस्तों, तो घर्षण बल क्षेत्रफल पर निर्भर नहीं करता। दूसरा दोस्तों, यह एक ही द्रव के दो परतों के बीच लगता है, मतलब श्यान बल, जिससे पानी है तो पानी के बीच लगेगा, पानी शहद के बीच नहीं लग सकता। ठीक है, तेल है तो तेल के बीच लगेगा, तेल और पानी के बीच नहीं, क्योंकि दोस्तों असंजक बल लग जाएगा, असंजक बल में श्यान बल कार्य नहीं करता है। यह दो ठोसों के संपर्क तलों के बीच कार्य हो सकता है, मतलब किसी प्रकार का भी ठोस हो कोई दिक्कत नहीं है। इस यह वेग प्रवणता पर निर्भर करता है, जबकि दोस्तों यह ठोसों के अपेक्षित वेग पर निर्भर नहीं करता। तो आप लोग इसको दोस्तों स्क्रीनशॉट ले लो और स्टार्ट में भी स्क्रीनशॉट ले लेना और आप लोग इसको तैयार कर लो। चलते हैं दोस्तों, मिलेंगे अगले वीडियो में नए टॉपिक के साथ। छोटा सा वीडियो यार, प्लीज लाइक कर देना, ठीक है, अच्छा लगे तो अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कर देना।